सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रेडमी और टेक्नो की तरफ से। टेक्नो का स्पार्क 5 Pro जो आपको मिल जाएगा ग्यारह हज़ार में, दूसरी तरफ है रेडमी का 9 Prime जिसकी कीमत है दस हज़ार, ये एक हज़ार सस्ता है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं, अगर आप दस हज़ार खर्च करते हैं रेडमी के 9 Prime पे तो इसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद दिया गया है यह ट्रांसपेरेंट बैक कवर जिसकी क्वालिटी नॉर्मल ही है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और रेडमी के 9 Prime के साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है, तो ये चीज़ इसमें काफ़ी अच्छी है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में सिंपल सा चार्जर जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल दस वाट का ही चार्जर है, फास्ट चार्जर तो इसके साथ आपको नहीं मिलता, लेकिन ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो आप मार्केट से ख़रीद के एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के 9 Prime के साथ दस हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको काफ़ी अच्छे ही दिए गए हैं, टाइप सी केबल भी है और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी है। चलिए देखते हैं अगर आप फिर भी एक हज़ार और ज़्यादा खर्च करते हैं टेक्नो पे तो Tecno Spark 5 Pro के साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक मिल जाता है काफ़ी अच्छी क्वालिटी में कवर। इसके बाद मिलती है एक डेटा केबल जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों सही हैं, लेकिन दोस्तों कमी यह है इसके साथ आपको USB to micro USB cable दी गई है, टाइप सी केबल इसके साथ आपको नहीं मिलती, ये टेक्नो में कमी है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में चार्जर, इसके अंदर भी आपको आउटपुट वही मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो इसके साथ भी आपको सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर दिया गया है, फास्ट चार्जर तो नहीं मिलता और ना ही ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता, तो आप मार्केट से भी खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब ये सारा सामान आपको मिलता है ग्यारह हज़ार में टेक्नो के साथ। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको रेडमी के 9 Prime के साथ ही ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं, उसमें दो खूबियाँ ज़्यादा हैं। एक तो उसके साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है जो इसके साथ नहीं दी गई, दूसरा उसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। इसी के साथ उसकी कीमत भी एक हज़ार कम है इस टेक्नो से। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है रेडमी का 9 Prime ही। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी मिलता है, लेकिन दोस्तों ये कमी है टेक्नो के अंदर आपको सॉफ्ट प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, तो स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आसानी से आ जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ आपको रेडमी के 9 Prime में आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है, तो इस पर स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको बहुत कम देखने को मिलती है टेक्नो के कंपेरिजन में। बाकी दोनों के अंदर आपको कलर काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। लुक वाइज तो डिज़ाइन दोनों का ही बहुत अच्छा है, बाकी क्वालिटी और ज़्यादा अच्छी दी गई है रेडमी के 9 Prime में। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो टेक्नो में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है 16 मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, चौथा दिया गया है एआई शूटर। इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको दिया गया है बैक पैनल पे। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के 9 Prime में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का। इसका फ्रंट कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको रेडमी के 9 Prime में बहुत अच्छी मिल जाती है। इन दोनों मोबाइल्स के कंपैरिजन में कैमरा आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है रेडमी के 9 Prime में ही। कैमरे के अंदर भी रेडमी का 9 Prime ज़्यादा अच्छा है टेक्नो से। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। डिज़ाइन को लेकर भी मुझे रेडमी का 9 Prime ही ज़्यादा पसंद आया, अच्छी क्वालिटी होने की वजह से, और मुझे पर्सनली इसका कलर भी ज़्यादा बेटर लग रहा है टेक्नो से। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो टेक्नो के अंदर आपको 6.6 इंचेस की डिस्प्ले दी गई है, रेडमी के 9 Prime में 6.5 इंचेस की। डिस्प्ले साइज में हल्का सा और बड़ा है टेक्नो, लेकिन दोस्तों इसके अंदर कमी ये है आपको I P S H D plus की डिस्प्ले दी गई है। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के 9 Prime में आपको I P S full H D plus display मिल जाती है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है रेडमी की। बाकी दोस्तों बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। रेडमी के 9 Prime में आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। आप ऐसे राइट साइड पे स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ टेक्नो में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। दोस्तों यूज़र इंटरफेस के अंदर मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे, फिर भी मुझे इन दोनों मोबाइल्स के यूज़र इंटरफेस में ज़्यादा बेटर लगा रेडमी का 9 Prime. इसका यूज़र इंटरफेस मुझे ज़्यादा बेटर लगा टेक्नो के कंपैरिजन में। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब डिज़ाइन के अंदर काफ़ी बड़ा फ़र्क है। रेडमी के 9 Prime में आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है जो काफ़ी कॉमन हो गया, ये काफ़ी पुराना डिज़ाइन है। लेकिन दूसरी तरफ पंच होल कैमरा आपको मिल जाता है टेक्नो के अंदर। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर, तो डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है टेक्नो का। लेकिन बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्वालिटी के बारे में, तो वो आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है रेडमी के 9 Prime में ही। तो डिस्प्ले में ज़्यादा बेटर है रेडमी का 9 Prime. लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। साइडों से बिल्ड क्वालिटी आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है Redmi 9 Prime की। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स, उसी की ठीक नीचे पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो टेक्नो में कुछ नहीं दिया गया, प्लेन डिज़ाइन है। रेडमी के 9 Prime में आपको I R blaster दिया गया है नॉइस कैंसिलेशन माइक के साथ, तो इसमें आपको I R blaster मिल जाता है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं, इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं, लेकिन चौंसठ जी बी में से आपको रेडमी में मिलती है पचास जी बी के आसपास। टेक्नो के अंदर आपको काफ़ी अच्छी फ्री मेमोरी दी गई है, इसके अंदर आपको मिल जाती है चौवन जी बी के आसपास। तो चार जी बी तकरीबन आपको ज़्यादा मिलती है टेक्नो के अंदर। दोस्तों यहाँ पे भी आप डिस्प्ले की क्वालिटी का फ़र्क देख सकते हैं, रेडमी ज़्यादा बेटर है। और इस जगह भी आप देख सकते हैं डिस्प्ले की क्वालिटी जो है, ब्राइटनेस जो है आपको ज़्यादा बेटर मिल जाती है 9 Prime के अंदर ही।
दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉइड टेन। इस चीज़ में दोनों अच्छे हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो टेक्नो के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, रेडमी के नाइन प्राइम में आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, लेकिन रेडमी का नाइन प्राइम और ज़्यादा अच्छा है, इसकी कीमत भी एक हज़ार कम है और इसके अंदर आपको टेक्नो की तरह काफ़ी अच्छी बैटरी दी गई है। इसी के साथ इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो ये खूबी इसके अंदर आपको ज़्यादा मिल जाती हैं। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो टेक्नो के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का A twenty five processor, Redmi nine prime के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी प्रोसेसर। अब देखिए प्रोसेसर के अंदर कोई कंपटीशन नहीं है, रेडमी का नाइन प्राइम बहुत ज़्यादा अच्छा है टेक्नो से। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी रेडमी के नाइन प्राइम के अंदर ही। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए कौन से नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको टेक्नो पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रेडमी पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप रेडमी का नाइन प्राइम लीजिएगा, इसकी डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है। और अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो भी आप Redmi 9 Prime खरीदिएगा, इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है नाइन प्राइम के अंदर ही। अच्छी डिस्प्ले के लिए आप नाइन प्राइम खरीदिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी वैसे तो दोनों में अच्छी है, लेकिन नाइन प्राइम की कीमत कम है और इसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है टाइप सी पोर्ट के साथ, तो अच्छी बैटरी के लिए भी आप नाइन प्राइम ही खरीदिएगा। आखिर में दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, तो वो भी आपको ज़्यादा बेटर दिया गया है नाइन प्राइम के अंदर ही, आप नाइन प्राइम खरीदिएगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाती है टेक्नो के अंदर, जो कि है इसकी डिस्प्ले का डिज़ाइन, जो ज़्यादा अच्छा दिया गया है रेडमी से। तो एक चीज़ में ज़्यादा अच्छा है टेक्नो, इसके अंदर आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा मिलता है। अगर आपके लिए यही चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो, तो आप टेक्नो ले सकते हैं। बाकी इस चीज़ के अलावा तो हर चीज़ के अंदर रेडमी का नाइन प्राइम ही ज़्यादा बेटर है। इसका डिज़ाइन भी ज़्यादा अच्छा है, कैमरा भी ज़्यादा बेटर है, डिस्प्ले भी ज़्यादा अच्छी है, बैटरी भी अच्छी दी गई है कम कीमत में, और इसके अंदर आपको प्रोसेसर भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। तो दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में थोड़ा बहुत फ़र्क नहीं है, रेडमी का नाइन प्राइम बहुत ही ज़्यादा अच्छा है टेक्नो से। इन दोनों मोबाइल्स में मुझे पर्सनली रेडमी का नाइन प्राइम ज़्यादा पसंद आया। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।